हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपनी रसोई में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज की रेसिपी है अपनी रसोई में दही वाली मिर्च, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो इसे बनाने के लिए कुछ मसाले चाहिए हमें, जिसमें मैंने एक चम्मच राई लिया है तड़का लगाने के लिए, और एक चम्मच करीब मैंने सौंफ का पाउडर लिया है, दरदरा पिसा हुआ है ये, और हल्दी ली है आधा छोटा चम्मच, और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और जो मेन है हमारा इसमें वो दही चाहिए, करीब चार से पाँच चम्मच हमें दही चाहिए इसे बनाने के लिए। और मिर्च को आप पहले डंडी निकाल के उसे धो लें अच्छे से, और इसे इस तरीके से काट लें, बीच से इसे काटेंगे, इसे दो पार्ट करेंगे काट के। तो देखिए बड़ी ही आसानी से ये कट जाता है और बहुत ही कम समय लगता है इसे काटने में। तो ये मेरे पास ढाई सौ ग्राम मिर्च है जिसे मैंने धो के सुखा लिया था और अब मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ। तो आप मिर्च कोई भी ले सकते हैं, कम तीखा वाला, ज़्यादा तीखा वाला, जैसा आपको पसंद हो। तो सारे मिर्चों को मैंने काट लिया है। अब एक कढ़ाई में डालेंगे दो टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल, और ये सरसों के तेल में ही आप बनाएंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसका। रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल ना करें। सरसों का तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे हम राई और उसको अच्छे से तड़कने देंगे, और उसके बाद हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च, और मिर्चों को डालकर इसे एक मिनट तक हमें फ्राई करना है। और उसके बाद हम मिलाएंगे इसमें मसाले, सौंफ का पाउडर, नमक, हल्दी। और आप मिर्च लेते समय थोड़ा सा ध्यान रखें कि मिर्च एक साइज़ के हो और क्वालिटी उसकी अच्छी हो मिर्च की, तो ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनेगी। और तीखी वाली मिर्च का भी आप बना सकते हैं अगर ज़्यादा तीखा आपको पसंद है तो। तो अब एक मिनट मैंने इसे चला लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी मसाले। मसाले डालने के बाद मैं फिर से इसे एक मिनट के लिए चलाऊँगी और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे दही। आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। जब भी हमारा कोई सब्ज़ी खाने का मन नहीं करता है या कोई अच्छी फेवरेट सब्ज़ी हमारी नहीं होती है तो ये रेसिपी ज़रूर बनाएं और इसे बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं एक हफ़्ते के लिए, और इसे खाएं किसी भी सब्ज़ी के साथ, बहुत ही टेस्टी लगता है ये और सभी को ये ज़्यादातर पसंद होता है। तो इसे छौंकने का मैं बहुत ही आसान तरीका बना बता रही हूँ आप सभी को, इसे ज़रूर ट्राई करें। तो दही डालने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे चलाएंगे और जब इसका पानी अच्छे से सूख जाएगा तो हमारी जो रेसिपी है वो बन बनकर तैयार हो जाएगी। और इसका आनंद लें और इसे खाएं, बहुत ही टेस्टी बनकर आती है ये रेसिपी। तो इसे ज़रूर ट्राई करें और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। बीच-बीच में इसे चलाते रहें, थोड़ा सा ये कढ़ाई में लगेगा जब ये सूखने वाला होगा, इसका जो दही का पानी है वो सूख जाएगा तो थोड़ा सा कढ़ाई में ये लगेगा। तो नॉन स्टिक कढ़ाई का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं या किसी पैन में भी इसे फ्राई कर सकते हैं।
बहुत ही अच्छी रेसिपी है, इसे बनाकर फ्रिज में रख दें और इसे जब नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए तो इसे खाएं। चावल, रोटी, पराठा किसी के साथ भी ये खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है और काफ़ी हेल्दी भी है मिर्च हमारे सेहत के लिए, तो इसे ज़रूर खाएं। और कुछ ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल मैंने नहीं किया है इसमें, तो इसे ज़रूर ट्राई करें रेसिपी। और बहुत सारी ऐसी रेसिपी मैंने अपने चैनल पे अपलोड की है जो बहुत ही कम समय में तो बनती है, साथ के साथ वो टेस्टी भी बहुत ज़्यादा होती है, तो उसे ज़रूर जाकर देखें और उसे ट्राई करें। तो देखिए हमारी मिर्च अब बनकर रेडी है। ये कितना शाइन कर रहा है और कितना अच्छा लग रहा है और इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। तो इसे ज़रूर बनाएं और अपने फैमिली के साथ इंजॉय करें, खाएं। सफ़र में भी ये लेकर जा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।